सो वेलकम बैक दोस्तों, मेरा नाम है राम और मैं आज बात करने वाला हूँ Premiere Pro के बारे में। अगर आप भी एडिटिंग करते हैं Premiere Pro में, कोई भी एडिटिंग करते हैं यार हैंग हो जाता है यार, थोड़ी प्रोसेस लेके बाद उसके बाद फिर से प्ले होता है, तो बहुत ही कोई भी वीडियो आप एडिटिंग करते हो तो पहले अच्छी तरह से प्रीव्यू भी नहीं मिल पाता हमें, क्योंकि जब तक अच्छी तरह से प्रीव्यू नहीं मिल पाएगा तब तक हम कभी एडिटिंग अच्छी नहीं कर पाएंगे। तो जब भी मैं भी जब भी एडिटिंग करता हूँ तो यार जैसे ही क्लिप को एंटर करता हूँ सीक्वेंस के अंदर, तो ये जैसे एडिटिंग करने के लिए या तो उसके COLOR GRADING करता हूँ या कोई इफेक्ट अप्लाई करता हूँ, तो उसका प्रीव्यू भी मुझे सही तरीके से नहीं मिल पाता। अगर आप भी स्मूथ एडिटिंग करना चाहते हैं Premiere Pro के अंदर, तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करने के लिए आपको क्रिएट करना पड़ेगा Proxy File. Proxy File को क्रिएट करके उसके बाद आप एडिटिंग करोगे तो पहले से बेहतर स्मूथ एडिटिंग आप कर पाओगे। और मैं खुद इसी तरह से अपनी सारी वीडियो को एडिटिंग करता हूँ। अब जब भी एडिटिंग करें पहले अपनी सारी फुटेज को Proxy File रेंडर करनी है, उसके बाद हमने इसे Premiere Pro के अंदर एडिटिंग करनी है। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं Proxy File हमें रेंडर करनी कहाँ पे है। तो उसके लिए हमने मीडिया इनकोडर, जो कि मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हो। तो मीडिया इनकोडर सॉफ्टवेयर के अंदर हमने इसे रेंडर करनी होती है फाइल। उसके बाद हमने Premiere Pro के अंदर प्रॉक्सी बटन को ऑन करके उसे हमने एडिटिंग करनी होती है। सो पहले आपको मैं दिखाऊंगा कि अडोबे मीडिया इनकोडर के अंदर हमने इनकोडर प्रीसेट कैसे सेट करनी है, उसे रेंडर करना है। किसी भी फुटेज को कर सकते हैं आप, अगर फाइव डी में शूट किया हो, फाइव डी मार्क फोर में शूट किया हो, या सिक्स डी मार्क टू में शूट किया हो, या सोनी का कोई भी कैमरे में शूट किया, किसी भी कैमरे में शूट किया हो, अगर आप उसका Proxy File रेंडर करके उसके बाद आप एडिटिंग करोगे तो बहुत ही स्मूथ तरीके से आप एडिटिंग कर पाओगे और बिल्कुल भी कहीं पे भी स्टॉप नहीं होगी, कहीं पे भी पुश नहीं होगी, बिल्कुल स्मूथ चलेगी। और जहीं भी, भी आप प्रीव्यू देखना चाहोगे बिल्कुल स्मूथ चलेगी। तो मैं पहले यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट ऐड कर लेता हूँ, न्यू प्रोजेक्ट, उसके बाद ओके, कोई भी नाम दे देता हूँ मैं, टेस्ट वगैरह, इसके बाद ओके। ये मैंने सिंपली एक Premiere Pro में अपना प्रोजेक्ट ले लिया है। उसके बाद चलिए दो फाइल में दिखा देता हूँ आपको, एक फोर के फाइल है और एक मैंने एच डी फाइल सिलेक्ट की है। दोनों फाइल के ऊपर कैसे प्रॉक्सी हमने क्रिएट करनी है वो मैं दिखा देता हूँ। सो ये रही दो फाइल मेरी, तो दोनों को मैं चीज़ के Premiere Pro के अंदर ले लेता हूँ यहाँ पे। सो बिल्कुल मैंने अपना Premiere Pro के अंदर दो फाइल ले लिए, एक तो है जो फोर के फाइल है और एक है एच डी फाइल। तो दोनों के ऊपर हमने किस तरह से Proxy File को क्रिएट करना वो मैं दिखाऊंगा। तो पहले हम ये एच डी जो फाइल है इसको हम देख लेते हैं, इसको मैं थोड़ा प्रीव्यू करता हूँ, आप देख पाएंगे। देखिए, देख रहे, यहाँ से मैं कोई भी सीक्वेंस लेके उसके बाद ये सीक्वेंस मैं ले लेता हूँ यहाँ से। चलिए यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा मैं एच डी फाइल को और यहाँ पे रख दूंगा। कीप एग्जिट सेम सेटिंग रखेंगे हम।
इसकी थोड़ी सी, चलिए बिल्कुल मैंने एक एच डी वीडियो ले लिया है। तो आप देखेंगे अभी ये मैंने Proxy Files इसमें रेंडर नहीं की है, बिल्कुल एक जैसे वीडियो कैमरा में शूट किया वैसे फुटेज है एक। तो देखिए जब भी मैं यहाँ से ये टाइमलाइन को जैसे जैसे देखता हूँ प्रीव्यू, तो ठीक तरह से मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि ये जैसे चिपक चिपक के चल रहा है, जैसे हैंग हो रहा हो। देखिए ठीक तरह से प्रीव्यू नहीं हो रहा है। ट्वेंटी फाइव ए पी एस पे शूट हुआ है और इसकी जो फाइल लेंथ है वो है उन्नीस सौ बीस दस अस्सी। तो बिल्कुल ये एक एच डी फाइल है। आप जैसे मैं ये पॉइंट ऐसे करता हूँ तो देखिए बिल्कुल ये प्रीव्यू ठीक तरह से नहीं मिल रहा है मुझे, क्योंकि ये हैंग हो रहा है, बिल्कुल प्रोसेस में जा रही है फाइल। अगर हम Proxy Files को क्रिएट करेंगे और उसके बाद रेंडर करेंगे, उसके बाद हम जब एडिटिंग करेंगे तो ये बिल्कुल प्रीव्यू में स्मूथ मिलेगी, कहीं भी भी ये शेक नहीं होगी, कहीं भी भी चिपक के नहीं चलेगी। यहाँ से जाएंगे एच डी फाइल पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ प्रॉक्सी, उसके बाद लिखा है प्रॉक्सी क्रिएट, तो आपने यहाँ प्रॉक्सी क्रिएट में क्लिक करना है। उसके बाद बिल्कुल एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्विक प्ले रखा है और इसके नीचे मैंने पहले से ही, क्योंकि ऑलरेडी मैं काम करता हूँ तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे क्रिएट किए हुए, और मैं आपको पहले से दिखाऊंगा, आपको मैं ये नहीं दिखाई देगा, आप में कुछ और फाइल दिखाई देगी ये वगैरह ये वाली। तो कैसे क्रिएट फाइल करनी है ये यहाँ पे वो मैं दिखाऊंगा आपको। तो चलिए ये जो फाइल है इसे क्रिएट कहाँ पे करेंगे, ये Premiere Pro में नहीं करेंगे, हम करेंगे इसको अडोबे मीडिया इनकोडर में। तो चलिए मैं मीडिया इनकोडर पहले ओपन कर लेता हूँ। अगर ये सॉफ्टवेयर आपके पास नहीं है तो मैं आपको लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद इसे इंस्टॉलेशन कर लीजिए। बिल्कुल ये मीडिया इनकोडर मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अडोबे Premiere Pro के अंदर आपको तभी दिखाई देगी जब आप यहाँ पे इसे क्रिएट करोगे मीडिया इनकोडर के अंदर। तो पहले हम अब भाई जैसे आप मीडिया इनकोडर ओपन करोगे तो देखिए यहाँ पे लिखा आएगा मीडिया इनकोडर 2020, तो ये बिल्कुल ये इसका होम पेज है। अब हम क्रिएट करेंगे Proxy Files. तो Proxy Files क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रॉक्सी ब्राउजर लिखा है, वहाँ पे एक आइकन है प्लस का एक देख रहे हैं आप यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है क्रिएट न्यू प्रीसेट। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा है क्रिएट इनकोडर प्रीसेट और क्रिएट इंजेस्ट प्रीसेट। पहले हम करेंगे तो हम पहले करेंगे क्रिएट इनकोड प्रीसेट, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो बिल्कुल एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा इसी तरह का। आपने क्या करना है, जो भी आपका कैमरा में आप शूट करते हैं उसका नाम दे देना है। जैसे कि चलिए मैं मार्क फोर में शूट करता हूँ वैसे, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा five D mark four, five D mark four encode preset mark four, या कोई भी आपका कैमरा उसका नाम लिख देना ताकि आपको जब भी आप Proxy Files रेंडर करें तो आपको पता हो कि मैं किस फाइल में रेंडर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है five D mark four encoder प्रीसेट फॉर्मेट, तो आपने यहाँ पे फॉर्मेट में जाना है और क्विक टाइम रखना है यहाँ पे, और उसके बाद ब्रॉडकास्ट, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे, बहुत सारी फाइल आपको मिल जाएगी। GoPro cine four U V ten bit, आपने ये सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पे। उसके बाद नीचे आ जाना है, तो बिल्कुल यहाँ पे ये आपने सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपने नीचे वीडियो वाले सेक्शन में आ जाना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये जो मैसेज सोर्सेस है वहाँ पे क्वालिटी जीरो वन कर देंगे एक। उसके बाद बेस इन सोर्सेस, तो यहाँ पे क्लिक हटा देंगे हम। और यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ फाइल आ रही है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारी एस डी फाइल है मार्क फोर में, जो अगर आपने एस डी शूट किया है तो एस डी की जो फाइल डिवाइस होती है वो होती है बारह सौ अस्सी। तो मैं यहाँ से करूँगा बारह सौ अस्सी और सात सौ बीस, बिल्कुल ये फाइल आपने यहाँ पे नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद ये दोनों में हटा देना है और यहाँ पे मेरा ट्वेंटी है तो मैं ट्वेंटी रखता हूँ। तो इफेक्ट में चले जाना है। उसके बाद आपने जाना है नाम ओवरली में। ये नाम इसलिए दिया जाता है ताकि हमें पता चले जब हम एडिटिंग करते हो तो हम किस में एडिटिंग कर रहे हैं, क्या हमारी प्रॉक्सी फाइल में हम एडिटिंग कर रहे हैं या फिर हमारी जो ओरिजिनल फुटेज है हम उसके ऊपर एडिटिंग कर रहे हैं। तो उसके लिए दिया जा रहा है। बिल्कुल इसी तरह से एक कोने में नाम आएगा कि हम एडिटिंग कर रहे हैं अभी, तो हमारी जो प्रीव्यू मोड है वो प्रॉक्सी हो, तो उसे देखने के लिए तो ये हम ना, नाम कर देंगे यहाँ पे, यहाँ पे कर देंगे प्रॉक्सी, ये से लिख देंगे। और साइज़, फॉन्ट का साइज़ मैं कर दूंगा टेन ताकि थोड़ा स्मॉल हो। और ये जो पोजीशन है उसे हम कर देंगे बॉटम, बॉटम राइट। चलिए हो गया। किसी भी ऑप्शन के ऊपर नहीं करना क्योंकि ये हमारी प्रॉक्सी फाइल है, इसीलिए इसे हम छोड़ देंगे ऐसे ही। चलिए बिल्कुल यहाँ पे ओके कर देंगे। चलिए जैसे आप देखेंगे, देखिए five D mark four encoder preset तो ये क्रिएट हो चुका है। ये बिल्कुल इनकोडर, मीडिया इनकोडर की फाइल क्रिएट हुई है। अब हम करेंगे, तो अब हम दूसरा जो ऑप्शन था उसे हम क्रिएट करेंगे। तो जो भी आपने फाइल क्रिएट की है उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा है क्रिएट इंजेस्ट प्रीसेट, उसके ऊपर हमने क्लिक करनी है। जैसे जैसे क्लिक करोगे तो ये बिल्कुल ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। आपने यहाँ पे नाम देना है five D mark four encode, encode. अब हमने फाइल का नाम जो दिया है वही कर देना टाइप, बारह सौ अस्सी एक सात सौ बीस, बिल्कुल ये। और हमारी जो फ्रेम रेट थी पच्चीस, और इंजेस्ट कर देंगे हम यहाँ पे इंजेस्ट, ताकि हमें याद रहे जब हम इंजेस्ट फाइल को सिलेक्ट करें तब। तो आपने यह बिल्कुल इस तरह से लिख देना है। तो बिल्कुल ये नाम आपने टाइप कर देना है। उसके बाद नीचे से ले आना है। तो यहाँ पे कुछ सब जैसे है वैसे ही रहना देना है, कुछ डिफ़ॉल्ट नहीं करना है। जहाँ भी आप फाइल आपने ओरिजिनल फाइल लिया होगा वहीं प्रॉक्सी का फाइल क्रिएट हो जाएगा सेम फोल्डर में, तो इसको सेम रहने दीजिए। उसके बाद आपने डेस्टिनेशन है वहाँ पे आ जाना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे फॉर्मेट लिखा है तो उसमें क्विक टाइम रहने दे और उसके बाद नीचे आ जाएंगे प्रीसेट। तो आपने यहाँ पे प्रीसेट हमने जो five D mark four ingest preset type किया था हम उसे यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको ये दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पे फाइव डी इनकोड प्रीसेट, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। जिसे क्लिक कर दोगे तो ये आ जाएगा। बाकी जो भी सेटिंग है उससे सेम रहने देना है हमें, कहीं भी भी कुछ करना ज़रूरी नहीं है, इसे रहने। इसके बाद ओके कर दीजिए तो बिल्कुल ये दो प्रीसेट फाइल हो चुकी है। अब जो ये इंजेस्ट फाइल है इसे हम क्या करेंगे, एक्सपोर्ट कर लेंगे। कहाँ से करेंगे, तो जैसे बिल्कुल इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ यहाँ पे लिखा है एक्सपोर्ट टू प्रीसेट, इसको क्लिक करके इसे हम एक्सपोर्ट कर लेंगे। बिल्कुल ये जो मेरा वो फोल्डर है ये वाला, इसके इसमें हम इसे सेव कर देंगे। इस फाइल को हमने सेव कर देना। इसके बाद यहाँ हमारा काम खत्म हो जाता है इनकोडर में। इसके बाद हमें इनकोडर क्लोज कर देना है। अब हमारा जो काम है वो है Premiere Pro के अंदर जो भी फाइल को आप प्रॉक्सी फाइल रेंडर करना चाहते हैं उसके ऊपर जाना है, उसके ऊपर क्लिक करना है और ये बिल्कुल ये जो प्रॉक्सी क्रिएट लिखा है उसके ऊपर क्लिक करना है। बिल्कुल प्रॉक्सी प्रॉक्सी क्रिएट के ऊपर यहाँ पे आपने क्विक टाइम रहने देना है और उस जो दूसरा प्रीसेट है वहाँ पे आपने क्या करना है, आपने जो भी वो फाइव डी वाली प्रीसेट एक्सपोर्ट की थी उसे हमने ऐड करना है। ऐड कहाँ से करेंगे, यहाँ से करेंगे। तो यहाँ से ऐड इंजेस्ट प्रीसेट करेंगे। उसके बाद जो भी फोल्डर में हमने सेव किया है वहाँ से जाएंगे, इसे ओके करेंगे। देखिए बिल्कुल आ गया five D mark four encode बारह सौ अस्सी सात सौ बीस इंजेस्ट फाइल, इसे ओके कर देंगे। जैसे आप ओके करोगे तो इनकोडर मीडिया अपने आप ही ओपन हो जाएगा और वो जो फाइल है उसे रेंडर करना स्टार्ट कर देगा। देखिए अपने आप ही ओपन हो जाएगा। देखिए और बिल्कुल ये फाइल मैं कुछ नहीं किया और उसने अपने आप ही इसे रेंडर करना स्टार्ट कर दिया। देखिए जैसे आप ये साइड में दिख रहा है आपको, तो अभी ये फाइल जो रेंडर अपने आप हो रही है, ये हमने प्रीसेट सेट किया है इसीलिए अपने आप ही ये रेंडर हो जाएगी। यहाँ पे ओनली रेंडर हो जाए उसके बाद आपने क्लोज कर देना है, उस कुछ करना नहीं आपने चीज़। उसके बाद Premiere Pro के अंदर चले जाना है। आप देख सकते हो हमने जो भी फाइल का जो सेटिंग किया था, जो भी हमने साइज़ वगैरह रखी थी वो यहाँ पे दिख रही है। वीडियो साइज़ बारह सौ अस्सी सात सौ बीस, तो जो भी हमने रखा था फ्रेम रेट वो भी सेम है, इसे हम क्लोज कर देंगे। अगर आप में ये प्रॉक्सी बटन नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ पे प्लस के आइकन में जाएंगे और यहाँ पे देखें ये है टेक प्रॉक्सी, इसे हम खींच के यहाँ पे ले लेंगे और इसके बाद हमें इसे ओके बटन कर देंगे।
तो ये जो बटन है ये यहाँ पे आ जाएगा। प्रॉक्सी रेंडर करने के बाद हमें प्रॉक्सी बटन को ऑन करना पड़ेगा। तो जैसे ही ये फाइल है आप देख सकते हो, अब मैं प्रॉक्सी बटन को ऑन करता हूँ तो देखिए जैसे मैंने प्रॉक्सी नाम वहाँ पे लगाया था वो प्रॉक्सी नाम यहाँ पे दिखा रहा है। और ये मुझे अब मैं देखता हूँ प्रीव्यू कैसा मिलता है। देखिए जैसे देखिए कितना फास्ट मिल रहा है, स्मूथ तरीके से, बिल्कुल प्रीव्यू स्मूथ मिल रही है। और अगर मैं इसे ऑफ कर दूँ उसके बाद ये इसको मैं ये ऐसे प्ले करूँ तो देखिए चिपक चिपक के चल रहा है, बिल्कुल स्मूथ नहीं चल रहा है। तो प्रीव्यू है हमें स्मूथ नहीं मिल रहा है। फिर से मैं इसे ऑन करूँगा, यहाँ पे लिखा आ गया प्रॉक्सी। तो अब मैं देखता हूँ, देखिए कितना फास्ट हर एक फ्रेम को हमें दिखा रहा है और बिल्कुल प्रीव्यू हंड्रेड परसेंट प्रीव्यू हो रहा है, कहीं पे भी ये चिपक के नहीं चलेगा, हैंग नहीं होगा। तो यही होता है Proxy File. और हमने जब भी एडिटिंग करें तो इसी तरह से हमने सारी फाइल को यहाँ से सिलेक्ट करके उसके बाद सारी फाइल को ऑल सिलेक्ट करके Proxy File में आना है, क्रिएट प्रॉक्सी दे देना है। उसके बाद जब भी आप यहाँ पे सिंपली आपने ओके कर देना है तो वो अपने आप ही Proxy File रेंडर हो जाएगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये जो फाइल है Proxy File, उसका फोल्डर भी हमने जो मेरा फोल्डर है जहाँ से मैंने फाइल ली थी, ये देखिए Proxy File एक फोल्डर यहाँ पे आ चुका है और इसमें हम जाएंगे तो ये बिल्कुल एक वीडियो आ चुकी है। देखिए तो इसकी लेंथ हम अगर चेक करेंगे डिटेल में जाके तो जैसे हमने वहाँ पे रखी थी बिल्कुल वही है। देखिए बारह सौ अस्सी सात सौ बीस, इसका फ्रेम रेट है पच्चीस पर सेकंड। तो देख रहे हैं आप बिल्कुल एक फोल्डर क्रिएट हो चुका है और हमने हमारा जो ओरिजिनल फुटेज है वो यहाँ पे ये बिल्कुल यहाँ पे पड़ा है और जो प्रॉक्सी फाइल है उसने रेंडर करके अपना एक फोल्डर बना के यहाँ पे सेव कर दिया है और उसमें से हमने जो भी प्रीव्यू में मिलता है स्मूथ वाला वो वहाँ से मिलता है। जैसे हमारा पूरा एडिटिंग हो जाए उसके बाद आप यहाँ से इसे ऑफ करके अपना रेंडर भी कर सकते हैं। रेंडर क्वालिटी में कोई भी फॉल्ट नहीं आएगा, कोई भी कमी नहीं आएगी, बिल्कुल जैसी भी क्वालिटी होगी वैसी रहेगी। बिल्कुल आपको अगर कोई भी दिक्कत आ रही तो फिर भी आप comment कर दीजिए। अगर आपने कुछ इसमें समझ में नहीं आया तो फिर से आप मुझे comment कर सकते हैं और आप वीडियो को देख के अगर आप क्रिएट करोगे Proxy File को तो बिल्कुल आपकी Proxy File हो जाएगी। और ये जो Proxy File मैंने क्रिएट की है अभी ये वाली, ये मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। और आप Premiere Pro में जाके आप, आपकी जो भी फाइल है उसके ऊपर क्लिक करना है Proxy File और क्रिएट प्रॉक्सी में जाना है। उसके बाद आपने ऐड इंजेस्ट प्रीसेट वहाँ पे क्लिक करना है और जो भी मैं फाइल दे रहा हूँ इसे आप बस सिंपली आप ओपन कर लीजिए तो भी आपकी फाइल आ जाएगी और सारी प्रोसेस हो जाएगी। बट तब आपके पीसी में मीडिया इनकोडर इंस्टॉलेशन होना ज़रूरी है। अगर आपके पास ये मीडिया इनकोडर का सेटअप नहीं है तो मैं आपको लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। तो बिल्कुल ये अपने आप ही सारा प्रोसेस हो जाएगा मीडिया इनकोडर के अंदर। और जब भी आप मीडिया इनकोडर इंस्टॉलेशन करें तो अपना इंटरनेट ऑफ कर दीजिएगा, उसके बाद ही इंस्टॉलेशन कीजिएगा। और कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो comment बॉक्स में comment कर दीजिए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए और अगर मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you guys, फिर से मिलेंगे हम एक ऐसे ही वीडियो में। Thank you, bye bye.